यहाँ होती है मछलियों की बारिश। रहस्यमयी घटना। आसमान से आपने बारिश रोले गिरते हुए कई बार देखा होगा, लेकिन क्या कभी आपने आसमान से मछलियों की बारिश होते देखा है? दुनिया में कई बार आसमान से मछलियों और ऐसे जानवरों की घटनाएं देखी गई हैं जो अपने आप नहीं उड़ सकते। लेकिन आप यह जानकर चौंक सकते हैं, यकीन मानिए दुनिया में एक ऐसी भी जगह है जहां सौ सालों से मछलियों की बारिश होती है। तस्वीरों में देखें कि कैसी है ये जगह। इसके साथ ही यहाँ रहने वाले लोग इसे rains ऑफ fish मौसम फेस्टिवल के रूप में मनाते हैं। Honduras में होती है मछलियों की बारिश। लैटिन अमेरिकन कंट्री Honduras की राजधानी Yoro में हर साल गर्मियों में मछलियों की वर्षा नाम से fish festival मनाया जाता है। इस fish festival की सबसे खास बात यह है कि फेस्टिवल के दौरान मछलियों की बारिश होती है। आप यह बात पढ़कर चौंक सकते हैं, लेकिन यह बात वैज्ञानिक रूप से पूरी तरह से सच और प्रमाणित है। Yoro में इसी फेस्टिवल को मई और जून में पहली जोरदार बारिश के साथ ही मनाया जाता है। इस मौके पर आसमान से मछलियों की बारिश होने जैसी सरप्राइजिंग घटना होती है। Honduras निवासी कहते हैं Father Subirana Miracle. Honduras निवासी इस सरप्राइज कर देने वाली घटना को धार्मिक गुरु फादर सुबीराना के मिरेकल से जोड़कर देखते हैं। इस लोककथा के अनुसार साल 1866 में Father Subirana Honduras आने के बाद फादर सुबीराना यहां रहने वाले लोगों की गरीबी देखकर काफी दुखी हुए। इसके बाद उन्होंने से इन नागरिकों की भूख मिटाने के लिए ईश्वर की प्रेयर शुरू कर दी। इसके बाद जब फादर तीन दिनों तक प्रेयर करते रहे तो तीसरे दिन भगवान ने फादर की पुकार सुनी और आसमान से जोरदार मछलियों की वर्षा हुई। इससे वहां रहने वाले लोगों की भूख मिटी। इसके बाद से हर साल गर्मियों में मछलियों की वर्षा होती है। इंडिया में भी बरस चुकी हैं मछलियां। यह चौंकाने वाली घटना सिर्फ लैटिन अमेरिकी देश में नहीं हुई, बल्कि एशिया के कई देश जैसे श्रीलंका, सिंगापुर, इंडिया में भी मछलियां बरसने की घटना हो चुकी है। गौरतलब है कि जमीन पर गिरने के दौरान मछलियां जिंदा अवस्था में होती हैं। भारत के गुजरात और केरल में इस तरह की घटनाएं देखी गई हैं। विज्ञान के आधार पर यह मछलियां तूफान और टॉर्नेडो के दौरान बादलों में फंस जाती हैं। इसके बाद बारिश होने पर जमीन गिर जाती हैं।